सबी दश्कों को मेरा नमस्कार कैसे हो आप सबी लोगी एक नया वीडियो लेके आपके सामने फिर हाजिर हूँ और आज की वीडियो का टॉपिक होगा यानी वो चार कौन से हर्ब हैं जो की आपकी टेस्टरास्टरोन प्रोड़क्शन को बढ़ाने में आक्चुली में काम करते हैं जैसे की ये आपका बूनमास बढ़ाता है जो लोग बॉडि बिल्डिंग में हैं फेटनेस में हैं जल्दी मसलमास पो टॉन करना चाहते हैं उनके लिए बहुत ही आवशक है कि उनके टेस्टरास्टरोन लेवल अच्छे होने चाहिए ये आपके red blood cell की production में काफी helpful है और हाँ ये आपके sperm cell की production में भी काफी एहम role play करता है तो ये कह सकते हैं कि एक male की entire life को healthy बनाए रखने के लिए टेस्टरास्टरोन एक बहुत ही important hormone है और अब हम वीडियो में आगे जानेंगे कि चार कौन से ऐसे हर्व होंगे जो कि आपके टेस्टरास्टरोन लेवल को बढ़ाई रखने में आपको मदद करेंगे Let's start our video adulthood में आपके टेस्टरास्टरोन लेवल पीक पे होते हैं But most of the cases में 30 की एज के बाद टेस्टरास्टरोन लेवल ड्रॉप होने लगते हैं जिसके लिए आप टेस्ट भी करा सकते हो But अगर आपको टेस्ट नहीं भी कराने तो कुछ symptom आपकी बॉडी में ऐसे दिखाई देने लगते हैं जो ये दर्शाते हैं कि आपका टेस्टास्टरोन लेवल लो है जैसे की लो सेक्स ड्राइव, डिफिकल्टी विद एरेक्शन, लो सिमन वॉल्यूम, हेर लॉस, फटीक, लॉस अफ मसल मास, इंक्रीज बॉडी फाट, डिक्रीज बोन मास, मूड चेंज़, एफेक्टिड मेमोरी, स्मॉल टेस्टिकल साइज, और लो बलड काउट्स और टेस्टास्टोन बढ़ाने के लिए मारकेट में तरह तरह के टेस्टास्टोन बूस्टर मिल रहे हैं, जो कि ये क्लेम करते हैं कि उनको खाने से टेस्टास्टोन लेवल बहुत बढ़ जाते हैं, बट मैंने कभी ट्राइ नहीं किये, तो मुझे नहीं पता वो काम करते ह हैं क्या नहीं करते बट ये चार हर्ब जो हैं वो काफी लंबे समय से हमारे आयरुवेदा में यूज किये जा रहे हैं और इवन मैंने सभी ट्राइ किये हुए हैं और जिनके अच्छुली में बहुत बेनिफट है फर्स्ट हर्ब जिसके बारे में डिसकस करेंगे वो है अश्वगंदा जिसको इंडियन जिंसिंग के नाम से भी जाना जाता है अश्वगंदा को काफी लंबे समय से आयरुवेदा में इस्तमाल में लाया जा रहा है और हां इसको किंग आईरवेदिक हर्ब्स भी कहते हैं कोई भी एज ग्रूप के लोग इसको इस्तमाल कर सकते हैं टेस्टास्टोन लेवल बढ़ाने के साथ साथ इसके और भी काफी सारे हल्थ बेनिफिट हैं ये आपकी प्लाट शुगर लेवल और केलेस्ट्रोल को कम करता है मसल मास को बढ़ा ठीक कर देता है और अगर आप बात करें इसके कंजम्शन की तो अश्वगंदा का पाउडर फॉर्म इस्तमाल करने के लिए बेस्ट फॉर्म है आप एक ग्राम से शुरुआत करके पांच ग्राम तक जा सकते हो अगर आप इसको ब्रेकफास्ट के बाद दूद घी या हफते के सेवन से ही आपको बेस्ट रिजर्ट देखने को मिलेंगे सेकंड हब है शिलाजीत शिलाजीत को मेजरली सेक्ष्वल हल्ट के लिए इस्तमाल में लाया जाता है बड़ इसके बहुत सारे और भी हेल्थ बेनिफिट है शिलाजीत एक स्टिकी सबस्टांस है जो कि हि कि आपको इसको unprocessed या raw form में इस्तमाल नहीं करना क्योंकि उसमें बहुत सारे दोशित पदात हो सकते हैं तो make sure जो भी शिलाजीत आप इस्तमाल कर रहे हो वो purified होनी चीए और मैं पिछले कुछ समय से कपीवा का हिमालेन शिलाजीत इस्तमाल कर रहा हूँ ये resin यानी semi liquid form में आता है जो की शिलाजीत की एक purist form है इस्तमाल करने के लिए कपीवा के हिमालेन शिलाजीत में कोई भी flavor और color add नहीं किया गया है इसका मतलब ये 100% organic है and the best part is कपीवा के शिलाजीत को बिना किसी chemical treatment के purify और filter किया जाता है जिसकी वज़े से हमें मिलता है बहुत ही quality product जो की lab tested है और certified है और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि शिलाजीत के और भी बहुत सारे health benefit है शिलाजीत में होते हैं 84 से जादा mineral जो की आपके testosterone level को boost करता है साथ ही साथ आपके energy level भी बहुत high कर देता है इसके साथ इसमें होती है antiviral और anti-inflammatory properties ये आपकी body में damage cells को repair करता है जिससे की आपकी aging slow हो जाती है means आप young बने रहते हो ये आपकी body में iron levels को बढ़ाता है साथ में आपका libido भी बढ़ाता है और हाँ ये आपके sperm cell की quantity और quality दोनों को improve करता है अगर बात करें doses की तो जैसे की हम बात कर रहे हैं resin form की जो की एक purest form होती है शिलाजीत की उसको आपको चम्मच का जो पिछला हिस्सा होता है उसको थोड़ा सा गरम करके एक मटर के दाने जितना उसको निकाल ले और lukewarm water या lukewarm milk में आप इसको अच्छे से dissolve करके consume करें और अगर आप कपीवा का authentic हिमालियन शिलाजीत इस्तमाल करना चाहते हैं तो description box में आपको link दिया गया है click करें और product जरूर चेक करें third herb जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है tribolus ये again एक बहुत ही अच्छा herb है जिसका root और fruit दोनों को ही आरवेदिक मेडिसन में इस्तमाल किया जाता है this is very popular among bodybuilders because ये आपकी testosterone level काफी boost कर देता है इसलिए जितने भी testosterone booster है उसका ये एक main ingredient है tribolus आपकी immunity बढ़ाता है, kidney functioning में ये काफी useful है, urinary tract infection को ठीक करता है और ये एक बहुत ही अच्छा natural diarotic है, इसके साथ ही ये आपकी sex drive और lipido को बढ़ाता है और हाँ, ये आपका cholesterol और blood sugar level को control करने में भी help करता है अगर आप tribolus इस्तमाल करना चाहते हैं, तो आप ध्यान रखो कि जो powder form होती है वो एक best form होती है इस्तमाल करने के लिए, आप इसको दिन भर में 1.5 gram तक खा सकते हैं, जिसकी आपको 3 divided doses खानी चाहिए यानि half gram सुभा, half gram दुपैर को और half gram रात को फोर्थ हर्ब जिसके बारे में discuss करेंगे वो है सफेद मूसली, जिसको आयरवेदा में white gold भी कहा गया है और ये एक rare Indian हर्ब है, जिसकी international market में demand बढ़ रही है because of its benefit, especially for men's sexual health सफेद मूसली आपका testosterone level बढ़ाने में तो कारगर है ही, इसके साथ-साथ ये आपकी strength, stamina को बढ़ाता है, fatigue को कम करता है, weight gain करने में काफी helpful है साथ में ये आपकी immunity को बहुत अच्छा कर देता है जिन लोगों को arthritis है या joint pain है, वो अगर सफेद मूसली का सेवन करेंगे तो उनको बहुत लाब होगा और साथ में जो लोग diabetic हैं, उनको भी ये काफी help करेगा सफेद मूसली को भी आप powder form में ही consume करें दिन में दो doses आप ले सकते हो, एक dose में आपको 3-6 gram powder consume करना है याद रहे, पूरे दिन भर में आप 12 gram से ज़ादा ना खाएं for best result आप इसको गरम दूद के साथ लें और हाँ, अगर आप सफेद मूसली जितनी शक्कर भी उस दूद में add कर लोगे तो आपको additional benefit मिलेगा वीडियो समाब करने से पहले कुछ बाते सबसे पहली अगर आपको कोई भी underline disease है तो आप डॉक्टर की सलहा जरूर ले कोई भी herb इस्तमाल करने से पहले दूसरी, किसी भी herb को आप बहुत लंबे समय तक इस्तमाल ना करें 6-12 हफते इस्तमाल करने के बाद आप थोड़ा gap ले ले और हाँ, मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ मेरा काम है informational videos बनाना, आप सभी लोगों के साथ share करना ये थी information की हम अपने testosterone level को कैसे boost कर सकते हैं साथ में healthy lifestyle कैसे वतीत कर सकते हैं इस तरह की videos आप सभी लोगों के समक्ष लेके मैं आता रहूँगा अपना ध्यान रखें, अपनी health का ध्यान रखें Till then, goodbye, नमस्ते अपना ध्यान रखें